पत्रना के डाक बंगला चोराहा पर पुलिस फोर्स तैनात थी, किसी के हाथ में आसू गैस छोड़ने वाला बंदूक था, किसी के हाथ में वाटर कैनन था, किसी के हाथ में लकड़ी की लाठी थी, किसी के हाथ में वो पुलिस वाली प्लास्टिक की लाठी थी, और उधर से भाजपा कारेकरता नारा लगाते हुए आ रहे थे कि इस भ्रष्टाचारी सरकार को हम गिरा देंगे लेकिन खबर इससे ज़्यादा बड़ी है और खबर ये है कि जो आपको ये आदमी स्क्रीन पर दिख रहा है ये गोलाकार जो हमने बनाया हुआ है इस आदमी का नाम है वि विजय कुमार सिंग जी ने PMCH में दम तोड़ दिया है जहानाबाद में भाजपा के महामंत्री विजय कुमार सिंग आज आये थे विधान सभा मार्च करने के लिए बड़े बड़े नेताओं ने बुलाया था सारे करकरताओं को और आज पटना पुलिस ने इतने बरबरता से लाठी चलाई कि भारिपा का एक महामंत्री अपनी जान से हाथ दो बैटा समराच चौधरी विजय सिनहा सुशील मोदी रेनू देवी इसके अलावा तमाम वो बड़े नेता पुलिस के द्वारा गिरफतार कर लिए गए हैं वो तो छूट जाएंगे लेकिन एक महामंत् कम पांच जगह बेरिकेडिंग की गई थी वाटर केनन अलग फेका जा रहा था आसू गैस के गोले छोड़े जा रहे थे लाठीया तावर तोड़ भारी जा रही थी और भाजपा के कारिकरता एकदम से नारा लगा कर विधान सभा की ओर बढ़ रहे थे समराच चौधरी को महा मंतरी विजय कुमार सिंग PMCH में दम तोड़ चुके हैं सुशील मोदी और समराच चौधरी इस खबर की पुष्टी कर चुके हैं और इस बात का भी ऐलान हो गया है कि कल भाजपा राजभवन का मार्च करने वाली है आप समझेए लाठी में कितना दम रहा होगा लाठि वैसे ही मौत की पुष्टी हुई है विजय कुमार सिंग की जहानाबाद के महा मंतरी की वैसे ही विधान परिशद और विधान मंडल के पास जादा मात्रा में फोर्स भी भेज दिया गया है और ऐसा इसी लिए हो रहा है क्योंकि अब डर सरकार को जादा लगेगा क्योंकि एक कार्यकरता की मौत हो गई है नाम उनका विजय कुमार सिंग है जहानाबाद के भाजपा के महा मंतरी हैं यहाँ पर आये थे रैली में मार्च करने विधान सभा तक भाजपा के वो तीन मांगों को लेकर जो तीन मांगे पहली मांग ये थी कि शिक्षक को सारे सिक्षकों को जो पहले से हैं उनको राज कर्मी का दरजा दीजिए दूसरी मांग थी 10 लाख नौकरी आप पहली कलम से देने वाले थे वो नौकरी कहा है और तीसरी मांग थी कि तरस्मी आदव चार्ज शिटेड हो गए हैं तो उनसे इस्तिफा लीजिए और भाजपा के कारिकरता लमसम लाख के नंबर में होंगे लेकिन नितीश कुमार भी तैयारी में थे तैयारी ऐसी थी कि डाक बंगला को पांच अलग अलग रूट से घेरा गया पुलिस की अलग अलग टुकुडिया तैनात थी लाठी भाजने का आदेश था वाटर कैनन स पानी छोड़ने का आदेश था आसू गैस के गोले छोड़ने के आदेश थे और इन सब के बीच में भाजपा के एक महा मंत्री की मौत हो जाती है और अब बवाल होना तैय है बवाल ऐसा कि कल भाजपा वाले राजभवन का मार्च करने वाले हैं बवाल ऐसा कि कल भाजपा बेकार नहीं जाएगा बागी इस पर कोई अपडेट आएगा हम आपको इतला करेंगे मिरा नाम प्रशान्थ है आप जनता रिंग्शन देख रहे थे बहुत बहुत घनिवाद